वाई गुरुजी का खाल्चा वाई गुरुजी की फतेव आज पंजाब के कोने कोने से आए हुए मेरे भाईयों बहनों माताओं बुजुर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार सब को मेरा प्रणाम सस्रियकाल मैं देख रहा हूं दूर दूर तक जहां भी नजर जा रही है इतने लोग इतने लोग आ जाये हुए हैं पूरे पंजाब से लोग आये हुए हैं इतनी भारी संख्या में लोग आये हुए हैं, आप सब लोगों को मैं सलूट करता हूँ, आप सब लोगों को मैं धन्यवाद करता हूँ, कि आप इतनी दूर से चलके इतना समय निकाल के आए, उसके लिए बहुत-बहुत-बहुत शुक्रिया. आज मैं आपके बीच में पंजाब के किसानों को सलूट करने के लिए आया हूँ दिल्ली से जिस तरह से केंद्र सरकार ने तीन काले कानून पास किये सबसे पहले उसके खिलाफ विरोध में आवाज निकली पंजाब से आवाज निकली सबसे पहले पंजाब के किसानों ने उन तीनों कानूनों की खिलाफत करनी चालू करी पंजाब के अंदर सबसे पहले अंदोलन उठा और वो अंदोलन दिल्ली पहुँचा जो आग पंजाब के अंदर आप लोगों ने लगाई आज वो पूरे देश के अंदर आग लग रही है सारे देश के किसान आज खड़े हो गया आप लोगों के साथ आज मैं पंजाब के किसानों को इसी लिए सल्यूट करने आया हूं पंजाब वीरों की धरती है ये आज नहीं सदियों से जब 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 अन्याय हुआ देश के उपर या पंजाब के उपर पंजाब के लोगों ने उसमें लीडर्शिप ली है और इस बार भी तीनों कानूनों के खिलाफ पंजाब के किसानों ने लीडर्शिप ली है मैं सल्यूट करने आया हूं पंजाब के लोगों को कि अब केवल पंजाब के किसानों का अंदोलन नहीं बना अब ये हर आदमी का हर औरत का हर बच्चे का अंदोलन बन गया है और केवल पंजाब में नहीं, मैं दिल्ली से आया हूँ, दिल्ली के घर घर के अंदर ये अंदोलन पहुच गया है, मैं अभी सूरत गया था, सूरत में आम आदमी पार्टी, बीजेपी से 27 सीट जीत गई है, बीजेपी के गड़ के अंदर, गुजरात बीजेपी का गड़ माना जाता है, सूरत में आम आदमी पार्टी पहली बार चुनाव लड़ी, और पहली बार में सूरत के अंदर, कॉंग्रेस की जीरो, आम आदमी पार्टी की 27 सीट आई है, तो मैं अभी सूरत गया था, सूरत के लोगों ने मेरे को कहा, कि सर अगर आप पंजाब जाओ, तो पंजाब के लोगों ने को बोल देना, पूरे गुजरात के किसान उनके साथ हैं, दिल्ली आपके साथ है, गुजरात आपके साथ है, थोड़े दिन पहले मेरी ममताब एनरजी से बात हुई, उन्होंने मेरे को कहा, कि वेस्ट बेंगॉल के सारे किसान आपके साथ है, तो ये लोग जो बोलते हैं, कि ये अंदोलन तो केवल एक दो राज्यों का अंदोलन है, ये एक दो राज्यों का अंदोलन नहीं है, ये पूरे देश के किसानों का अंदोलन है, और ये केवल अपसी का अंदोलन है यह हर देश भक्त का अंदोलन है इस देश के रहने वाले बच्चे-बच्चे का अंदोलन है इसके लिए मैं आज पंजाब के लोगों का धन्यवाद करने आया हूं कि आप लोगों ने इसको शुरू किया शुरू से मैं इस अंदोलन में मैंने केवल समर्थन नहीं किया इस अंदोलन का हिस्सा बनके मैंने इस अंदोलन के अंदर भाग लिया और आज उसको मेरे को हरजाना ये हमें परिशान कर रही है मौधी सरकार खूब परिशान कर रही है अब ये हमारी सारी पावर छीनने का कानून लेके आए हैं संसद के अंदर जब पंजाब से किसान दिल्ली की तरफ चले नवंबर के महीने में तो हरियाना के अंदर हर शहर में इनको रोका गया इनके ओपर पानी की बुछारे छोड़ी गई बैरिकेड लगाए गए आसू गैस के गोले छोड़े गए हर जगे इनको रोकने की कोशिश की गई लेकिन पंजाब के किसान का हमानने वाले हैं वो चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए सारे अड़चन पार करते हुए इनके बैरिकेड तोड़ते हुए पानी की बुछारे पार करते हुए पंजाब के किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुंच गए जब किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुँच गए तो दोस्तों मोधी सरकार ने एक बहुत बड़ा शडिंत्र रचा उन्होंने बहुत बड़ी प्लानिंग करी मोधी सरकार ने प्लानिंग करी कि इन किसानों को दिल्ली आने देते हैं जब ये दिल्ली आ जाएंगे तो नो स्टेडियम नो बड़े बड़े ग्राउंड इन्होंने प्लानिंग करी मोधी सरकार ने उनको जेल बना देते हैं और उन जेलों के अंदर पंजाब के सारे किसानों को डाल देंगे वहाँ ये कई महीनों तक पड़े रहेंगे इनका अंदोलन खतम हो जाएगा दोस्तों से अपनी दोस्तों अपनी किस्मत अच्छी थी उन स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोधी सरकार को नहीं थी, वो हमारी सरकार को थी ये किस्मत ही उपरवाले की कृपा है, वाईगुरुजी की कृपा है कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोधी सरकार की नहीं थी तो मोधी सरकार ने मेरे पास फाइल भेजी कि ये नौ स्टेडियम जेल बनाने है मैंने पूछा क्यों बनाने है बोले ये जो किसान आ रहे हैं इनको जेल में डालना है तो दोस्तों हमने का हम नहीं जेल नहीं बनने देंगे इन्होंने खूब फोन करें मेरे को इन्होंने खूब दवाव डाला खूब प्रेशर डाला लेकिन हम नहीं जुके अभी जर्नेल सिंग ने पढ़के बताया मैंने फाइल पे लिख दिया किसानों का आंदोलन अहिंसक है इनकी मांगे जाये जैं मोधी सरकार तुरंत इनकी मांगे मान ले और हम इनको जेल नहीं बनने देंगे दिल्ली पुलिस की जियर जी हम लोगों ने खारिज कर दी हम लोगों ने कैंसल कर दी यह इतना गुसा हो गए इतना गुसा हो गए मिरसे मोधी सरकार खूब नराज हो गई और उसी का नतीजा है पिछले हफ़ते संसद के अंदर मोधी सरकार कानून लेके आई है कि दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर केजरीवाल की नहीं होगी दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर मुख्यमंत्री की नहीं होगी सारी पावर गवर्नर की होगी LG की होगी सारे निरने LG लेगा वो हमारी सारी पावर छीनना चाते हैं उनको लगता है अगली बार जब जेल बनानी पड़ी तो फाइल फिर मुख्य मंत्री के पास नहीं एल जी के पास जाएगी पर दोस्तों चिंता मत करना आपका बड़ा भाई आपका बेटा मैं वहाँ पे लड़ रहा हूं इन लोगों से छे साल से लड़ रहा हूं मेरे को पत आप किसी बात की चिंता मत करना आप अजब आंदोलन जब बॉर्डर पर किसान आके रुक गए उनकी सेवा करने के लिए हमारे सारे ML जितने ML बैठे हैं पंजाब के सारे ML हमारे MP भगवन तमान साथ हमारे दिल्ली के सारे ML दिल्ली के सारे MP सब ने वहाँ जाके सेवादार की तरह सेवा की मैंने सब को बोल दिया वहां जाओगे पार्टी का जंडा नहीं लेके जाना पार्टी की टोपी नहीं पहन के जाना पार्टी का नाम भी नहीं लेना केजरीवाल का नाम भी नहीं लेना सेवादार बनके वाय गुरुजी का नाम लेके किसानों के बीच में जाके सेवा करना इन्होंने सब ने जाके रोज सेवा करी और भी बहुत लोगों ने सेवा करी केवल हमने नहीं वहाँ पे और बहुत सारी जथे बंदिया है सब लोग ने लंगर लगा रखा है हमने दिल्ली सरकार की तरफ से सब्सक्राइद का इंतिजाम करा हमने वहां पर लंगर का इंतिजाम करा फिर काई بच्चे आए एक दिन मेरे पास भोले हमें अपने पिंड में बात करने में दिक्कत होती है सिग्नल कमझोर है हमने वहां पर फ्री Kerry का इंतिजाम करा दिल्ली सरकार की तरफ से जो जो हम कर सकते थे हमने किया तो एक दिन अपने अख़बार में पढ़ाओगा मैंने सोचा मैं भी सिंगू बार्डर पे जाके किसानों से मिलके आता हूं जब मैं अपने घर से निकला तो दिल्ली पुलिस ने मेरे को रोक लिया दिल्ली पुलिस मेरे एंडर में नहीं आती दिल्ली के मुख्यमंतरी के एंडर में नहीं आती मेरे को मेरे घर के अंदर नजर बंद कर दिया मेरे को 24 घंटे घर से नहीं निकलने दिया ताकि मैं तो मुझे कोई परवा नहीं है यह जो मर्जी अत्याचार करें आप लोगों का लड़ाई आप लोगों की लड़ाई जायज है आपकी मांगे जायज है आप सच्चाई के रस्ते पे चल रहे हो अंत्पंत में जीत अपनी होगी इनोंने अंदोलन को खिसानों को बदिनाम करने की कोशिश करी कभी कहते है खालिस्तानी है कभी कहते है अतंकवादी है कभी कुछ कभी कुछ किसम किसम के इल्जाम लगा है अंदोलन के उपर लेकिन देश की जनता देख रही है इनका एक भी नहीं चली आम आदमी पार्टी ने इनके जितने बीजेपी के नेताओं ने गालियां दी जितने बीजेपी के अगवों ने हमारे किसानों को गालियां दी आम आदमी पार्टी ने इनके उपर सत्तर केस कर रखें इनके सारे बड़े बड़े नेताओं के उपर केस कर रखें मुझे पूरे उमीद है यह जितने लोगों ने गालियां दी है एक दिन ये सारे जेल जाएंगे जब आदेश पारित होगा दोस्तों सत्तर साल से इस देश के अंदर किसानों के साथ अन्याय हो रहा है किसानों के साथ ज्यात्ती हो रही है सतर साल से इतनी पार्टी आई लेकिन किसानों को धोखे के लावा कुछ नहीं मिला कभी कोई पार्टी आती है कहती है हम नौकरी देंगे कोई नौकरी नहीं देता कभी कोई पार्टी आती है कहती हम कर्जा माफ करेंगे कोई कर्जा माफ नहीं करता लेकिन दोस्तों ये तीनों कानून जो हैं ये तीनों कानून ऐसे हैं कि अगर ये पाज ये लागू हो गए तो किसानों का कुछ नहीं बचेगा ना उनकी जमीन बचेगी ना उनकी खेती बचेगी ये खेती उठाके बड़े-बड़े पुझी पतियों को इनके जो दोस्त है तीन चार दोस्त है उनको उठाने की पूरी तर इन्होंने तैयारी करक्षिए आज से चार साल पहले जब पंजाब में चुना हुआ था तो कैप्टन साहब ने भी बड़े-बड़े वादे किये थे किये थे कि नहीं किये थे कैप्टेन साहब ने कहा था स्मार्ट फोन दूंगा जिस जिसको स्मार्ट फोन मिल गया जरा हाथ खड़ा करके दिखा दो अपना फोन दिखा दो कैप्टेन साहब ने जिस जिसको स्मार्ट फोन दिया है किसी को नहीं मिला कैप्टेन साहब ने कहा था किसानों का लोन माफ करूँगा करजा माफ करूँगा किस का करजा माफ हो गया जरा हाथ खड़ा करके बता दो कैप्टेन साथ ने कहा था बुढ़ापा पेंशन ढाई जार रुपे महीना करूँगा जितने बुजूर्ग बैठे हैं जिस जिस के धाईजार रुपे हो गए जरा हाथ खड़े करके बता दो कैप्टेन साहब ने कहा था हर घर में नौकरी दूँगा किस-किस को नौकरी मिल गई जरा हाथ खड़े करके बता दो आज ये मैं कार्ड लेके आया हूँ ये कैप्टेन साहब ने ये कार्ड बाटे थे नहीं बाटे थे इस पे लिखा है बेरोजगारी भत्ता कार्ड बेरोजगारी भत्ता कार्ड इस पे लिखा है कैप्टेन ने सौचुकी हर घर एक नौकरी पक्की कैप्टन ने सौ चुकी हर घर इक नौकरी पक्की किस किसको नौकरी मिल गई दोस्तों ये कार्ड कैप्टन साब ने ये कार्ड 20 लाख लोगों के घर में बाटे थे 20 लाख नौजवानों को ये कार्ड दिया था कैप्टन साब ने कहा था मेरे को वोट दे दो मेरी सरकार बन गई तो मैं नौकरी दूँगा ये कार्ड ले आना कार्ड दिखा के मैं नौकरी दे दूँगा आज पंजाद के युवाँ उनके घर के चक्कर काट रहे हैं एक आदमी को नौकरी नहीं मिले मेरी आप लोगों से निवेदन हैं ये कार्ड फैकना मत ये कार्ड रख्या रखना रोज सवेरे उठके इस कार्ड को निकाल के देखना ये आपको याद दिलाएगा कि आज से चार साल पहले एक आदमी आपको धोखा दे के वोट दे के चला गया ये कार्ड आपको याद दिलाएगा कि किस तरह से कैप्टेन साहब ने आपको जूट बोल के वोट लिया ये कार्ड फैकना मत अगले एक साल तक रोज सवेरे उठके ये कार्ड देखना मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर कोई आपको धोखा देता है डोप क्या करते हो उससे बदला लेते हैं कि कैप्टेन साहब ने आपको धोखा दिया एक साल के बाद उनसे बदला लेना एं नहीं लेना लेना है जिसने धोखा दिया पूरे पंजाब को दोखा दिया ना किसी को नौकरी दी ना किसी को रोजगार दिया ना किसी का लोन माफ किया ना किसी की बुढ़ा पर पेंशन लगाई अभी दो दिन पहले एक टीवी चैनल वालों ने दो दिन पहले एक सर्वे किया था, देखा था सर्वे आया था, क्या था सर्वे में? दो दिन पहले उन्होंने सर्वे किया था, कि आज अगर चुनाव हो, तो पंजाब में किसकी सरकार बनेगी? सर्वे में आया है कि पंजाब के लोग कह रहे हैं कि आज अगर चुनाव हो तो पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, मैं नहीं कह रहा हूँ, सर्वे में आया है, एबीपी चैनल वालों ने सर्वे किया है, सर्वे के अंदर निकल के आया है कि आम आदमी पार्टी नंबर वन पार्टी आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, तो दोस्तों ये कार्ड संभाल के रखना, एक साल के बाद जब आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, जिन जिन लोगों को कैप्टेन ने ये कार्ड दिया था, उनको आम आदमी पार्टी नौकरी देगी, जिन जिन लोगों को कैप्टेन ने ये काड़ दिया था, जब तक नौकरी नहीं मिल जाती, तब तक आम आदमी पार्टी की सरकार आपको बेरोजगारी भत्ता देगी, कैप्टेन साब ने जितने वादे करे, एक भी वादा पूरा नहीं किया, दिल्ली के अंदर हम भी चुनाव लड़े थे, दिल्ली के अंदर चुनाव के पहले हमने भी वादे करे थे, बाई साब एक एक वादा पूरा किया, एक एक वादा पूरा किया, चुनाए दो दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है कोई पावर कट नहीं लगता 24 घंटे बिजली आती है और बिजली का बिल कितना आता है यह मैं देख रहा हूं कई लोगों को यकीन नहीं हो रहा है मैं देख रहा हूं कई लोगों के चेरे फक पड़ेयां भी उनको समझ नहीं आ रहा है ऐसे कैसे हो सकता है बिजली का बिल जीरो कैसे आ सकता है बाइसाब दिल्ली में 73 प्रतिशत लोगों का बिजली का बिल जीरो आता है उनके घर बिजली का बिल नहीं आता उनके घर बिजली का बिल नहीं आता 24 घंटे बिजली आती है चमतकार है ये और पंजाब के अंदर इतना बिजली का बिल आता है तो दिल्ली के अंदर अगर 24 घंटे बिजली आती है दिल्ली के अंदर जीरो बिजली का बिल आता है पंजाब में बिजली का बिल जीरो होना चाहिए नहीं होना चाहिए ऐसे नहीं होगा जोर से बोलना पड़ेगा हाथ खड़े करके बताओ बिजली का बिल जीरो होना चाहिए नहीं होना चाहिए दिल्ली में हो सकता है तो पंजाब में क्यों नहीं हो सकता कौन करेगा कौन सी पार्टी करेगी कौन सी पार्टी करेगी कि चुनाव के पहले मैंने वादा किया था अपने लोगों को दिल्ली में कि मेरे को वोट दे दो मैं स्कूल अच्छे कर दूँगा आज दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शांदार होगा इतने शांदार होगा हमारे गरीबों के बच्चे इतने शांदार स्कूलों में पढ़ते हैं आज हमारे गरीबों के बच्चे डक्टर बन रहे हैं इंजीनियर बन रहे हैं एड़ोकेट बन रहे हैं मैं आप से पूछना च अच्छे होने चाहिए नहीं होने चाहिए कौन सी पार्टी करेगी कौन सी पार्टी करेगी जुनाव के पहले मैंने दिल्ली के लोगों को कहा था हमको वोट दे दो हम अस्पताल अच्छे कर देंगे आज दिल्ली के अस्पताल इतने शांदार हैं बाई साब अगर 15 लाख रुपे का भी उप्रेशन हो दिल्ली के अस्पताल में फ्री में होता है एक पैसा नहीं लगता सारी दवाईया मुफ्थ सारे टेस्ट मुफ्थ सारा इलाज मुफ्थ सारे डक्टर मुफ्ट और इतने शांदार सरकारी अस्पताल है पंजाब में होना चाहिए नहीं होना चाहिए कौन सी पाटी करेगी तो दोस्तों एक साल है एक साल के अंदर अब अपने को मिलके हम सब लोग गाउं गाउं के अंदर हर पिंड के अंदर हर पिंड में जाएंगे हर महले में जाएंगे हर गली में जाएंगे और आपके साथ मिलके एक नए पंजाब का सपना तयार करेंगे अपने को नया पंजाब बनाना है अपने को खुशाल पंजाब बनाना है अपने को एक ऐसा पंजाब बनाना है जिसमें हर किसान खुशो, हर मजदूर खुशो, जिसमें हर व्यपारी खुशो, हर आड़ती खुशो, जिसमें हर आदमी, हर औरत, हर बच्चा खुशो, जिसमें हर एक को अच्छी शिक्षा मिले, जिसमें हर आदमी को अच्छा इलाज मिले, जिसमें पैसे की तंगी की तो हम सब लोगों को मिलके कैसा पंजाब बनाना है अगले एक साल में हम सब मिलके कैसे पंजाब का सपना तयार करेंगे उसके बाद आमादमी पार्टी की सरकार आएगी और आपके साथ मिलके पंजाब को एक नया पंजाब बनाएंगे खुशाल पंजाब बनाएंगे एक बार फिर से मैं पंजाब के किसानों को कहना चाहता हूं, पंजाब के लोगों को कहना चाहता हूं, हम तन, मन, धन, पूरी तरह से मैं, मेरी पार्टी, मेरी सरकार किसानों के साथ हैं, और जब तक ये तीनों कानून मोधी सरकार वापस नहीं लेती, हम चैन से नहीं बैठे बोले सोनिहार इनकलब